दोस्तों सेव तो हम सब खाते हैं लेकिन क्या आपको पता है कि सेव खाने से हमारे सरीर में क्या बदलावाते हैं अगर नहीं पता तो यह बीडियो सिर्फ आपके लिए बनी है इस वीडियो को देखने के बाद आप सेव के बारे में धेर सारी जनकारिया इखठा कर सकेंगे क्या आपको पता है सेव को फ्रिस्थ बाहर रखने पर वो दस गुना तेजी से पकता है क्या आपने कभी सोचा है कि सेव पानी में क्यों तैरता है इसका करण यह है कि इसके अंदर का 25 प्रतिसत भाग हावा से बनाता है क्या आप जानते हैं विग्यानिकों के अनुसार दुनिया में पहली वर सेव हजारों साल पहले मत्य एसी आई देश का जिस्तान में पैदा हुए थे सायद आप नहीं जानते होंगे नीद भागाने के लिए कौफी के तुन्ना में एक सेव अधिक कारगर है इसकी प्राकिर्थिक चीनी कैफ्टीन के तुन्ना से अधिक सकती साली है सायद ही आप को पता हो कि सेव आप के दातों को स्वस्थ और चमकदार बनाता है यह रोप प्रतिरोधक चमता को पढ़ता है सायद ही आप जानते हो यह मस्तिक्स के लिए भी फोथी लाबदायक है यह एक काटरस्ता और यद्दास को पढ़ाने में मदद करता है आप नहीं जानते होंगे कि सेव आखों से जूड़ी समस्या जैसे कुलकोमा आखों की रोशनी कम होना आधी को भी ठीक कर सकता है आप नहीं जानते होंगे कि एपल जूस को बालो पर लगाने से रूसी यानि डेंडरफ खत्म हो जाते हैं क्या आप जानते हैं सेव गुर्दों में पत्र यानि स्टोन को बनने से रोपता है साइध ही आपको पता हो कि सेव कभी भी छिलकर नहीं खाने चाहिए क्योंकि इसके छिलके में दो ती हाई फाइगर और बहुत धेर सारे एंटी ओक्सिडेंट पहे जाते हैं जो कि हमारे सरीर के लिए बहुत लापकारी है सेव में कौन सा बिटामी पहे जाता है या हमें कमेंट करके जरूर बताएं आपको सेव के बारे में जनकारी कैसी लगी या भी हमें जरूर बताएं अगर आपको अच्छी लगी हो तो नीचे दिए गये सब्सक्राइब और लाइक बटन को जरूर प्रेज करें